तब आज तो बहुत अलग तरह का ही दिन था, ठीक है। होपफुली मज़ा तो आया होगा सब लोगों को। नाउ आज बहुत कुछ रहेगा डिस्कस करने को। सैटरडे संडे ऐसे भी आप कोई तोप मारने वाले हो नहीं, ढंग से डिटेल में पेशेंटली पूरे वीडियो को सुनिएगा। रीज़न क्या है, दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें समझाने वाला हूँ। एच डी एफ सी बैंक में क्या हुआ, तीन बजे क्या कांड हुआ, ये तीन बजे वाले को हमने पहले कैसे जज कर लिया था कि ये हो सकता है, एंड उसके बाद जो ऑप्शंस के प्राइस पाँच रुपए के ऑप्शन तीन सौ पे तीन सौ बीस तीस तक गए, एंड तीस पैसा का ऑप्शन छत्तीस सैंतीस सैंतीस तक भी गया, और एक रुपए का ऑप्शन सौ पे भी जाके बंद हुआ। वो सब कैसे हुआ ये सब समझाने की कोशिश करूंगा। रिलायंस का कुछ न्यूज़ आया है वो भी समझाने की कोशिश करूंगा। डिटेल्ड में सब कुछ सुनिएगा जरूर, बिकॉज कोई तोप मारने वाले हैं नहीं आप, लेकिन मार्केट का सुन के रखिएगा, स्किप करके सुनेंगे, आधा चीज जानेंगे आधा चीज नहीं जानेंगे, एंड फिर लास्ट में रोएंगे जा ये तो हमको समझ में ही नहीं आया। चलिए आते हैं डिटेल्ड में डिस्कशन के लिए। और बाय गॉड्स ग्रेस मैं जनरली मतलब आप लोगों को ध्यान ही होगा, प्लस जो रेगुलर व्यूअर्स है वो जानते भी होंगे, मैंने अभी तक ना एनामोली तो थोड़ी बहुत रोज रोज होती है, लेकिन सिंथेटिक फ्यूचर की एनामोली मैंने जब जब कैच करी है ना कि हाँ भाई आज दिख तो रहा है कि एनामोली है, कुछ कुछ तो गड़बड़ है, उसना हर बार सेंसेक्स हो या बैंक निफ्टी हो उसने बड़े मूवमेंट दिए हैं एंड उसका रिटर्न रिवॉर्ड भयंकर रहा है। मतलब वो जिसको बोलते हैं ना कुछ भी रिटर्न आया वो चीज होता हुआ हर बार दिखा है। इसका मेन रीजन पता है क्या है? इसका मेन रीजन ये है कि ये लोग करते किसी पर्पज से हैं। तो डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा कब मैंने जज किया कि एनामोली क्रिएट कर रहे हैं ये लोग ऑप्शन प्राइसेस में, एंड उसका कैसे ये लोगों ने फायदा उठाया है, और हमने भी थोड़ा बहुत फायदा उठाया। देखिए ऐसा नहीं है कि मैं कोई दूध का धुला हूँ, मैंने कोई फायदा नहीं उठाया। एनामोली मेरे को दिखाई दी, मैंने कोशिश किया फायदा उठाने का, मैंने ग्रुप में भी मैसेज किया कि लग तो रहा है कि ये ऊपर शूट करेंगे, कि बायस तो यही है, बाकी ऑपरेटर जाने, और शूट किया उन्होंने ऊपर, ठीक है। तो वो वो चीज़ तो हुई, कोशिश किया मैंने कि कुछ लोग फायदा उठा पाए, वो बात नहीं है। जज कैसे करना है आगे आप भी ये चीज़ समझ के रखें, एंड क्या रिस्क रिवॉर्ड इसके लिए लेना चाहिए हमको, क्योंकि क्या है कि अगर ऐसा दिख गया और आप पूरा कैपिटल आपने लगा दिया, तो जिस दिन आपने पूरा कैपिटल लगा दिया उस दिन कैपिटल स्वाहा हो जाएगा। लेकिन आपका ये बार बार नेचर बन गया कि हम एनामोली आइडेंटिफाई करेंगे, उस बेट पे ट्रेड लेंगे, एंड तब देखिएगा कि अपॉर्चुनिटीज कभी कभी बनते रहेंगी आपकी। तो वो चीज़ आज जज करना सीखेंगे, एंड ये सब चीज़ें सीखने के बाद हम लोग इसको अच्छे से यूटिलाइज करने की कोशिश करेंगे पहले। लेकिन दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें समझा दूं कि हुआ क्या है मार्केट में आज। आज क्या था, पहला चीज, एचडीएफसी का कल न्यूज़ आया, पता नहीं किसने 50% ग्रोथ और ये ग्रोथ और वो ग्रोथ, पता नहीं क्या क्या बकवास कर दिया। इनिशियल आर्टिकल वही आना, ग्रुप में मैं कमेंट पढ़ रहा था कि भाई 50% ग्रोथ के वो, मैं शॉक्ड कि भाई 50% ग्रोथ एचडीएफसी बैंक का हो कैसे सकता है। एक साइज होता है ना भाई, कोई नया नया बैंक खुलता है तो 50% ग्रोथ हो जाएगा, बट एचडीएफसी का जो साइज है उसमें 50% ग्रोथ मतलब क्या हमारा इकोनॉमी आज ही 4 ट्रिलियन से 6 ट्रिलियन हो गया है क्या? ऐसा तो हुआ नहीं है <laughs> 50% ग्रोथ। तो मैंने देखा कि भाई ये तो बिना मर्जर इंपैक्ट के और वो सब के बकवास बात कर रहे हैं। जैसे ही बकवास बात होती है ना कि भाई ये मर्जर का बिना इंपैक्ट की लोग बात कर रहे हैं, मतलब समझ जाइए कि कुछ ही छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। जब डिटेल्ड में सब लोग बैठे, एनालिसिस करना चालू किया लोगों ने, लोगों को समझ में आया कि इस बैंक ने ना डिपॉजिट ग्रोथ किया है ना एडवांस में ग्रोथ किया, मतलब ना लोन ज़्यादा दे पाए हैं इस क्वार्टर, प्रीवियस क्वार्टर में जितना था उससे कम ही हुआ है इस बार लोन, और लोन अगर कम होता है तो वहीं से इनकम है, वो इनकम भी नहीं हुई है, और डिपॉजिट भी श्रिंक कर गया है। यानी कि जो सस्ते में लोगों से पैसे मिल जाते हैं 2%, 3%, 5%, 6% पे रेट पे, वो पैसे अब मिल नहीं रहे हैं। प्रॉब्लम ये नहीं है, देखिए काफी लोग कहेंगे कि सर 5% 7% एफडी में मिल रहा है तो कौन फिर एफडी में पैसा रखेगा, आ, मार्केट में तो ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है, इन्फ्लेशन को एफडी बीट नहीं करता है। देखिए ऐसा है, ये क्या इंडिया में ही है सिर्फ कि एफडी इन्फ्लेशन को बीट नहीं करता है, ग्लोबली भी तो बॉन्ड इन्वेस्टर्स होते हैं, वो 5% के बॉन्ड में रखते हैं पैसा, क्योंकि एक पोर्टफोलियो एलोकेशन का कंसेप्ट होता है। हमारे यहाँ क्या हुआ है कि पोर्टफोलियो एलोकेशन का कंसेप्ट बिना समझाए बस ये बता दिया गया है कि एफडी में पैसा रखना बेकार है, मार्केट में पैसा रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, रखिए। इससे फाइनेंशियल सिस्टम पे क्या इंपैक्ट पड़ता है मैं वो समझाने की कोशिश करता हूँ, 2-3 मिनट पेशेंस से सुनिएगा, समझ में आएगा आपको। देखिए पहला चीज़ ये है कि बैंक में जो पैसा आप रख देते हैं ना, आपका भ्रम है कि वो पैसा आपका है, वो पैसा आपका है नहीं, ठीक है। बैंक में आपने मान लीजिए 100 रुपये रखे, तो वो 100 रुपये आपके हैं, आपका भ्रम है। अब आप उस पैसे को बैंक से क्या कर सकते हो, या तो निकाले कैश में रख लोगे या किसी को भेज सकते हो। मान लो आपने मेरे को बैंक में भेज दिया तो मेरे बैंक में 100 रुपये आ गया। अब मेरे को भी ये खाली भ्रम है कि वो मेरे 100 रुपये हैं, ठीक है, मैं भी या तो निकाल सकता हूँ या किसी को दे सकता हूँ, दो ही चीज़ हो सकती है। अगर बैंक में ही रखा हुआ है तो, तो ऐसे भी मेरा नहीं है। अब मैं किसी को देता हूँ मान लीजिए, या फिर मैं दे, देने के बदले कैश में खर्चा करता हूँ, मतलब आपने पहले देने के बदले आपने कैश में खर्चा करने के लिए निकाल लिया उसको, आपने कैश में खर्चा करने के लिए निकाला, वो पैसे कहाँ आए, इकोनॉमी में आए। कुछ आपने खरीदा, वो पैसे दुकानदार के पास गए, वो भी इवेंचुअली एंड साइकिल उसका भी जाके बैंक में ही जाना है। तो ये जो मनी इन सर्कुलेशन है ना, ये खाली हमारा बिलीफ है कि ये हमारा है, ये हमारा होता नहीं है। लेकिन मनी इन सर्कुलेशन जब तक इन सर्कुलेशन रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब मनी एक एसेट के फॉर्म में चली जाती है, वो रियल स्टेट हो या आपके आ, क्या नाम है इसका इक्विटी मार्केट हो, या फिर जैसे Option trading करके फॉरेक्स trading करके लोग पैसा डुबा रहे हैं, तो उससे किसी एक बड़े इंस्टीट्यूशन के पास या फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास पैसा चला गया, तो ये पैसे क्या होते हैं, मनी इन सर्कुलेशन आउट हो जाते हैं। मान लीजिए आपने एक फ्लैट ले लिया, अब वो पैसा मनी इन सर्कुलेशन नहीं रहा, बिल्डर के पास गया है, बिल्डर ने उसको इकोनॉमी में डिप्लॉय किया है, इवेंचुअली वो भी इकोनॉमी में पैसा आ गया, बट टू एन एक्सटेंट वो पैसा कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के पास आधा पैसा चला जाता है, टैक्स के फॉर्म में जाए चाहे जहां भी जाए, तो मनी इन सर्कुलेशन से आधा पैसा वाइप आउट हो जाता है। ये जो डेली खुदरा एक्सपेंस हम करते रहते हैं ना, वही मनी इन सर्कुलेशन रहता है। अब अगर सब लोग एफडी छोड़ के करने लग जाएंगे इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट, एंड वहां पे कोई टैक्सेशन जनरेट नहीं हो रहा है, ये ध्यान रखिए। अगर मान लीजिए आपने रिलायंस का शेयर खरीद के रख लिया, जब तक आप उसको बेचते नहीं है वो टैक्स जनरेट नहीं होता, तो गवर्नमेंट के पास भी पैसा वापस नहीं आ रहा है, पैसा वहीं पे पार्कड है, म्यूचुअल फंड में पार्कड है, जहां भी पार्कड है, तो वो मनी इन सर्कुलेशन नहीं है। जब मनी इन सर्कुलेशन नहीं रहेगा तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जब यूएस की तरह हमको भी नोट प्रिंटिंग करना पड़ेगा डेली के ग्रॉस सेटलमेंट को मीट करने के लिए, मतलब डेली के ऑब्लिगेशंस को, आउटसाइड परचेजेस को, इनसाइड परचेजेस को मीट करने के लिए, या हमारे नॉर्मल सैलरी एक्सपेंस, इकोनॉमी के एक्सपेंसेस, वो सब के लिए मनी प्रिंट हमको करना पड़ेगा। जब ये करना का सिचुएशन आएगा, जब भी आए, उससे ट्रिगर होता है इन्फ्लेशन। एंड जब वो इन्फ्लेशन ट्रिगर होता है तो वही एक पॉइंट बनता है एक इकोनॉमी के कोलैप्स का। हाइपर इन्फ्लेशन का एग्जाम्पल दुनिया में दो बहुत बड़े वाले रहे हैं, जिम्बाब्वे और वेनेजुएला। दोनों की इकोनॉमी पूरी बर्बाद हो गई थी हाइपर इन्फ्लेशन के चक्कर में। अब हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि हमारे यहाँ जब भी ऐसा सिचुएशन आएगा ना, तो लोग पता है क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए मैं तो समझा रहा हूँ लेकिन आप तो समझेंगे नहीं, तो क्या होगा, मार्केट को झटका दिया जाएगा। तो मार्केट जब झटका देके नीचे गिरेगा तो इन्वेस्टर्स क्या कॉशियस हो जाएंगे, नहीं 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 भाई रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, अब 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 नहीं करते हैं, अब थोड़ा बहुत एफडी में भी डाल देते हैं, तो मनी इन सर्कुलेशन धीरे धीरे वापस आने लगेगा। मनी इन सर्कुलेशन जैसे जैसे डिप्लीट होगा इकोनॉमिकली वो खराब होते जाता है। आपको याद होगा नोटबंदी के समय जब मनी इन सर्कुलेशन खत्म हुआ था तो उस समय बिजनेसेस कितने इंपैक्ट हुए थे। मेरी खुद की एक सर्जरी थी, वो हॉस्पिटल में गए, हॉस्पिटल वाले कैशलेस वगैरह सब सब छोड़ दीजिए, तो सब तो बकवास की बात है, उनके लिए तो वो सब कुछ है ही नहीं। उस समय उनको कैश चाहिए था, सौ सौ का नोट। चलिए अरेंज हो गया था, बड़ा बाजार में काफ़ी दोस्त लोग हैं जो पैसे अरेंज कर सकते थे, बट मतलब ये हाल था। तो मनी इन सर्कुलेशन खत्म होने से बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। अभी ये एक बैंक ने डिस्क्लोज किया है, इसी तरह अगर बाकी बैंक्स का भी यही हाल रहा और ग्रोथ नहीं दिखा तो समझ जाइए कि ये जो नंबर्स हमको दिख रहे हैं कि एट परसेंट का जीडीपी ग्रोथ, ये ग्रोथ, वो ग्रोथ और दुनिया भर का हेन तेन ग्रोथ, उसका एक्चुअल में कहीं कोई फायदा दिख नहीं रहा है, क्योंकि पैसा लोगों का बढ़ नहीं रहा है। वही पैसा है जो यहां से निकल के मार्केट में चला गया तो मार्केट ऊपर चला गया और एफडी वगैरह से वहां डिप्लीट हो गया। ये तो समझ में आ गया कि नया पैसा कुछ नहीं आ रहा है। तो जब तक पैसा जनरेट नहीं होता इकोनॉमी में तब तक वो इकोनॉमी कोई बहुत अच्छा कर रही है ऐसा नहीं है।
अब आते हैं रिलायंस के ऊपर। अचानक से आज तीन बजे शायद मुकेश अंबानी जी को सपना आया होगा, उन्होंने अपने बोर्ड को बोला इमीडिएट अप्रूव करो, एक सेकंड भी डिले नहीं होना चाहिए कि जियो का हम आईपीओ लाएंगे। ये ऐसा आपको लगता है कि ऐसा हुआ होगा, बट अगर आईपीओ आने की बात थी, दो तीन दिन से प्लानिंग चल रही होगी, बोर्ड मीटिंग का प्लान होगा, आज शेड्यूल्ड होगा, मीटिंग अनाउंस हुई होगी और आईपीओ का बात हुआ होगा, एंड उसके बाद ये न्यूज को होल्ड करके रखा गया होगा तीन बजे तक, ताकि कौड़ी के भाव में ऑप्शंस खरीदे जा सकें एंड उसको फिर इतना ऊपर बढ़ाया जा सके। ये मैंने आइडेंटिफाई कब किया था दिखाता हूं आपको। दो बजे मैंने आइडेंटिफाई किया था। सेंसेक्स का सिंथेटिक फ्यूचर सौ पॉइंट नेगेटिव चल रहा है, इसको बैलेंस करने के लिए एक बड़ा कैंडल ऊपर बनाना पड़ेगा या नीचे। मार्केट ट्रेंड के हिसाब से बायस अपसाइड का है, बाकी ऑपरेटर जाने। उस समय हुआ क्या था कि सेंसेक्स में सेंसेक्स चल रहा है समवेयर अराउंड सेवेंटी नाइन, हाँ मतलब सेवेंटी नाइन सेवन हंड्रेड के आसपास, और सिंथेटिक फ्यूचर के हिसाब से वो चलना चाहिए सेवेंटी नाइन सिक्स हंड्रेड के आसपास, ठीक है। तो दिमाग में ये क्लियर हो गया कि भाई कुछ तो गड़बड़ चल रहा है, क्योंकि ये इस तरीके से होना नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या किया इन लोगों ने, पहले और प्रीमियम्स को कम किया, जो सेवेंटी नाइन सेवन हंड्रेड का ऑप्शन चालीस रुपए का चल रहा था उसको ये लोग पाँच रुपए तक लेके गए, एट हंड्रेड का ऑप्शन को ये लोग दो रुपए तक लेके गए, नाइन हंड्रेड का ऑप्शन को ये लोग एक रुपए तक लेके गए, इसको एटी थाउजेंड वाले को तीस पैंतीस पैसा तक लेके गए, सेवेंटी नाइन सिक्स हंड्रेड भी शायद पच्चीस या तीस रुपए चल रहा था। एंड उसके बाद इमीडिएट एक ही बार न्यूज पब्लिश किया, दो कैंडल में टक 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 ऊपर, ठीक है। तो जब भी सिंथेटिक फ्यूचर में एनोमली क्रिएट हो जाए, छोटा मोटा कैपिटल से इंसान ट्रेड ले सकता है, एक तरह का बायस का कि भाई उस साइड मार्केट शूट कर जाए। अब इसमें क्या है, जज करना पड़ता है बस। जनरली मेरा मानना यह है कि सिंथेटिक फ्यूचर का बायस जिस साइड रहेगा, मान लीजिए नेगेटिव साइड बायस है तो मार्केट को नेगेटिव साइड जाना चाहिए, ठीक है। बट मार्केट आज ऑलरेडी नेगेटिव था, तो ट्रेंड के ऑपोजिट जाके ज्यादा फायदा होता है रादर देन सेम ट्रेंड में, क्योंकि अगर मान लीजिए सौ पॉइंट नीचे सिंथेटिक फ्यूचर है तो और अगर आप नीचे तोड़ देंगे तो पुट की वैल्यू तो इंक्रीज होगी नहीं, बट कॉल की वैल्यू भी टूटी हुई है ऑलरेडी, क्या टूटेगी, तो उसके अगेंस्ट मार्केट जाता है एंड वो आपको बड़ा एक प्रीमियम क्रिएट करके देता है। और जब भी ये एनोमली दस बीस पॉइंट की रहे तो इग्नोर कर दीजिए, बट जब सौ पॉइंट का एनोमली क्रिएट हो जाए ना, समझ जाइए कि कुछ बड़ा होने वाला है। ये शायद ये फोर्थ या फिफ्थ टाइम होगा जब मैंने ऐसा कुछ आइडेंटिफाई किया था live market में, और मैंने ये बताया भी ग्रुप में, एंड उसके बाद मार्केट ने वैसा मूवमेंट दिया अभी। तो ये चीज़ होती है। अब यही सब जज करना पड़ता है live market में। देखिए अब जो जज कर पाता है वो थोड़ा बेटर ट्रेडर बन पाता है, जो नहीं कर पाता है, क्योंकि मैंने देखा ग्रुप में। अब इसमें डिफरेंस क्या आता है, आपने जज तो कर लिया, फायदा कैसे उठा है इसका। तो मैंने क्या किया था, मैं जनरली बाइंग वगैरह करता नहीं हूँ, लेकिन सेंसेक्स में सेलिंग करना भी रिस्की होता है, तो मैं सेंसेक्स में कोशिश करता हूँ कि अपॉर्चुनिटी अगर दिखे तो बाइंग ही करूँ, तो मैं सेंसेक्स में ऑप्शन सेलिंग नहीं करता हूँ। सेम चीज़ मैं निफ्टी में कर रहा था, शांति से बैठे, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब ये फर्स्ट कैंडल ये सेवेंटी नाइन एट हंड्रेड के पास आया और ये नाइन फोर्टी से जाकर रिट्रेसमेंट यहाँ पे दिया, तो मैंने अराउंड फोर्टी में एक एंट्री बनाई और मैंने सिक्सटी में एग्जिट कर लिया, सेवेंटी नाइन एट हंड्रेड का ऑप्शन, वो वन नाइन्टी पे क्लोज। ठीक है, तो इसी तरह से अपॉर्चुनिटीज बनती हैं। बट मेरा लॉजिक क्या था कि जो भी मेरा प्लानिंग है उसका आप ट्वेंटी परसेंट पकड़ लीजिए, एंड वो ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से मैंने अपना फ़ायदा उठाने की कोशिश करी। सॉरी ट्वेंटी परसेंट बोल रहा हूँ, फिफ्टी परसेंट के हिसाब से, क्योंकि चालीस का खरीदा, पचास साठ में निकाल दिया, थर्टी एट का एवरेज गिरा था और साठ में निकाल दिया तो ठीक ही है ना, तो फिफ्टी परसेंट आर ओ आई आ गया तो क्या खराब है, हीरो जीरो में उससे ज़्यादा क्या एक्सपेक्ट करेंगे। अगर मैं बैठा रहता तो पक्का वो जीरो होता, निकाल देने के बाद वो ऐसा लगता है, अगर बैठा रहता तो पक्का जीरो। एनीवेज चलिए ये देख लेते हैं कि आज डिस्कशन क्या क्या था, कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। मैंने काफ़ी चीज़ें समझाने की कोशिश करी। रिलायंस जियो का अगर आईपीओ आता है तो रिलायंस के शेयर से ही एक एंटिटी का मतलब वैल्यूएशन निकलेगा। तो रिलायंस का आईपीओ आने के लिए रिलायंस से एक पोर्शन को डीमर्ज करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो अब देखते हैं कि उसका क्या इफेक्ट होता है। मतलब अगर सेपरेट आईपीओ आ रहा है तो पहले ही एंटिटी डीमर्ज हो जाएगी या कैसे करना है, ये लोग मैकेनिज्म अभी बताएंगे। जब मैकेनिज्म में क्लैरिटी आ जाएगी तब समझ में आएगा। तो रिलायंस जियो अगर आईपीओ आता है तो देखते हैं, होपफुली वो आ, अच्छा आईपीओ होगा, बट मार्केट से लिक्विडिटी थोड़ा सक भी कर लेगा वो, क्योंकि बड़ा आईपीओ होने वाला है। और वो आईपीओ अगर 25% होल्डिंग भी उनको डाइल्यूट करनी है तो कम से कम सात आठ लाख करोड़ का मार्केट कैप होना चाहिए कंपनी का। तो 25% भी अगर डाइल्यूट करना है तो दो लाख करोड़ उठाना पड़ेगा। मतलब पैसा कहाँ है बाजार में भाई। देखते हैं कितना का आईपीओ आता है, क्या आता है, इक्विटी पैटर्न समझ में आएगा। क्या पता एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को कुछ क्वांटिटी मिलेगी तो उसके हिसाब से कुछ कुछ होगा, पता नहीं, जब तक क्लैरिटी नहीं आती तब तक समझ में नहीं आएगा। बट उसी न्यूज़ के कारण ये जो मूवमेंट आपको दिख रहा है ये इसी तरह से हुआ। और एक बार मूवमेंट ऐसा होता है तो सारे में शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर होती है, उसका इफेक्ट दिखता है। चलिए आते हैं कि डिस्कशन क्या क्या था सुबह से लेके देखते हैं एक बार, ठीक है। तो मैंने सुबह सुबह ही मार्क किया था कि H D F C seventeen twenty, seventeen thirty five, next support is at sixteen fifty. H D F C sixteen fifty पे ही आके बंद हुआ है, ध्यान रखिएगा उसका। आते हैं डिटेल में, एक एक चीज़ डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले मैंने मना किया खुलते ही शॉर्ट में मत कूद जाना, पहले एस I P वाले ऊपर देखेंगे फिर टानते हैं। और फिर मैंने ये लिखा कि ये लेवल की, आ, क्या नाम है, शॉर्ट साइड में मोमेंटम अब मिल नहीं रहा है, सो यहाँ बैठे रहना मतलब पुट्स में बैठे रहना मतलब डिके करना मीन्स आपको कोई अच्छा एंट्री का मौका नहीं मिला। ये क्रूशियल लेवल्स हैं, इसके ऊपर शॉर्ट में रहना बेवकूफ़ी होगी, ठीक है। 936 में ये डाला था, उसके बाद मार्केट वहाँ से ऊपर ही गया, ठीक है। फिर रिलायंस अपना काम कर रहा है, फिर मैंने ये अपडेट किया इसके ऊपर अपसाइड का चांस है, फिर 260 के ऊपर और अपसाइड का चांस है, सब अपडेट करते गया करते गया करते गया। फिर मैंने लिखा निफ्टी ग्रीन में अब जाने का मूड है, फिर सेंसेक्स का सिंथेटिक फ्यूचर वाला बताया, और फिर उसके बाद ऐसे ही अपडेट करता चला करता चला, ठीक है। फिर मैंने लिखा मार्केट हो या मिर्ज़ापुर एनालिसिस का भौकाल बनाना चाहिए, भौकाल तो सेंसेक्स का है, बाकी सब तो मतलब वो है ना, भौकाल हो तो मुन्ना भैया जैसा, तो वही वाला हाल है मार्केट का, भौकाल हो तो सेंसेक्स जैसा, नहीं तो इंडेक्स तो बहुत सारे हैं, ठीक है। तो चलिए आते हैं कि क्या रहेगा अपना डिस्कशन। अच्छा, telegram channel का लिंक का कमेंट क्यों पूछते हैं आप लोग, मैं बताता हूँ ना, ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है, Cosmofeed का एक लिंक रहता है, उसके थ्रू नॉमिनल पेमेंट करना पड़ता है, पेमेंट करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं करना है मत करिए, एनालिसिस ढंग से सुना करिए वीडियो में, ठीक है। चलिए आते हैं क्या ध्यान रखना है इसमें। हाँ, पहले चीज़ तो कि मार्केट 21 पॉइंट ऊपर बंद हुआ है, बहुत खुशी की बात है कि मार्केट 21 पॉइंट अप बंद हुआ है, और thanks to Reliance कितना अप बंद हुआ है। कल के लिए लेवल्स क्या ध्यान रखने हैं, क्या मेरे को क्या दिमाग लगाना है, 24,300 का लेवल नीचे में, 24,300 के नीचे मार्केट टूटता है तो फर्स्ट लेवल 24,200, सेकंड लेवल 24,200 भी नहीं, पहले 230, फिर सेकंड लेवल 24,170, ये ध्यान रखिएगा। तो 24,300 टूटता है तो फर्स्ट लेवल 24,230, उसके बाद 24,170, ये लेवल ध्यान रखिएगा। अपसाइड में क्या लेवल ध्यान रखना है, जहां से आज हर्डल लिया 24,350, 24,350 के ऊपर निकलता है तो 24,400 फर्स्ट लेवल, उसके ऊपर निकला तो फिर क्या है अपसाइड स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइएगा, ये हो गया। ऑप्शन टा देख लेते हैं, ऑप्शन टा क्या कहता है, ऑप्शन टा कहता है कि देखो भाई कोई कॉल राइटर भागा नहीं है, किसी को डर नहीं है, क्योंकि दो पॉइंट पाँच पॉइंट प्रीमियम बढ़ा के किसको आप भगा लेंगे। एंड वीकेंड है, थीटा डीके भी मिलना है, थीटा डीके का कारण वो क्या शांति से बैठे हुए हैं, अपुट राइटर्स भी कोई भागे नहीं है, तो in at the end quantity सिर्फ ऐड ही हुई है, सब्ट्रैक्ट नहीं हुई है, तो उसका इफेक्ट देखते हैं कि मंडे को क्या होता है। मेरा गोवा में इवेंट है, इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, चेक कर लीजिएगा। काफ़ी सारे स्पीकर्स हैं हमारे और काफ़ी अच्छा इवेंट होगा, बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, देख लीजिएगा। एंड अगर इंटरेस्ट हो तो ज्वाइन कर लीजिएगा। निफ्टी बैंक देखिए, इसमें कैसा है ना, 660 की एवरेज क्लोजिंग आई है, ठीक है। 52,700 आज का एक तरह से हाई डे का हाई भी बोल लीजिए और गैप डाउन का लेवल भी बोल लीजिए। 52,700 के ऊपर मार्केट टिकता है तो फर्स्ट लेवल 52,900, सेकंड लेवल 53,100, ये मार्केट दे सकता है आपको। बट जब तक वो ना तोड़े ऊपर में, अपसाइड का मत सोचिए। एंड 52,600 का लेवल ध्यान रखिएगा, 52,600 के नीचे फर्स्ट लेवल आता है 52,450, सेकंड लेवल आता है 52,300 एंड उसके नीचे सीधा 52,000 तक का दर्शन पॉसिबल होगा, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन टा देखते हैं, ऑप्शन टा क्या कहता है। ऑप्शन टा कहता है कॉल राइटर्स अभी भी बने हुए हैं।
पुट राइटर्स थोड़े से कम हुए इन द मनी वाले, एट द मनी वाले अभी भी बैठे हुए फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड वाले नो डाउट बैठे रहेंगे ना, सिक्स सेवेंटी पे मार्केट है और प्लस वीकेंड का थीटा डीके भी मिलना है, तो इनको वो चीज़ का एडवांटेज है, तो वो एक ध्यान रखिएगा उसके लिए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब आते हैं अपने अदर इंडेक्सेस में। पहला चीज़ तो ये बैंकेक्स का लेवल। अभी बैंकेक्स में आपको दिखेगा कि बैंकेक्स से सौ पॉइंट डाउन है कंपेयर टू निफ्टी बैंक, जो कि फोर फोर्टी पॉइंट डाउन है। इसका मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न इसका ये है कि एच डी एफ सी बैंक का वेटेज इसमें कम है, आई सी आई सी का ज़्यादा है, और निफ्टी बैंक में एच डी एफ सी का वेटेज ज़्यादा है और आई सी आई सी का वो है कम है कंपेरेटिवली। ठीक है, तो क्या लेवल ध्यान रखना है बैंकेक्स में? सिक्सटी थाउजेंड टू हंड्रेड, जब तक ये नहीं टूटेगा शॉर्ट मत करिएगा। सिक्सटी थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे आता है तो sixty thousand first level, fifty nine eight hundred second level आपको ओपन होता हुआ दिखेगा। अपसाइड में सिक्सटी थाउजेंड फोर हंड्रेड, इसके ऊपर मार्केट निकलेगा तो सिक्सटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड की तरफ मार्केट मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है आपको। मिड कैप सिलेक्ट, इसकी भी एक्सपायरी है, मतलब इसकी तो क्या ही एक्सपायरी होगी, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे ये आ गया। क्या ध्यान रखना है इसमें अपने को, twelve thousand five hundred, twelve thousand five hundred के नीचे आता है तो आपको एक ट्वेल्व फोर सिक्सटी, फोर थर्टी की तरफ मूवमेंट ये दे सकता है। अपसाइड का क्या लेवल ध्यान रखना है? अपसाइड का लेवल ध्यान रखना है आपको ट्वेल्व थाउजेंड फाइव थर्टी का, या थर्टी फाइव पकड़ लीजिए आप, क्योंकि डे हाई ही आज मान लीजिए वही है। ट्वेल्व थाउजेंड फाइव थर्टी फाइव इसके ऊपर निकलता है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव सेवेंटी तक, फिर उसके बाद ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाना है, देखने कितने पॉइंट्स मिलते हैं। आते हैं मेजर स्टॉक चार्ट्स पे। H D F C bank पहले भगाया गया, फिर उसके बाद गिराया गया, पता नहीं इसके संग क्या किया जा रहा है, और चार्ट्स पूरे ख़राब हो गए फिर से इसके। इसको वन आवर टाइम फ्रेम पे ले आते हैं। तो जब गिराना ही था तो भगाया क्यों? और याद होगा आप लोगों को मैंने बताया था सेवनटीन ट्वेंटी के आसपास ये तीन चार बार जाके वहीं फंसा है बार बार, पता नहीं क्या करना है। सिक्सटीन फोर्टी का लेवल ध्यान रखिएगा, इसके नीचे जाएगा तो ही फ्रेश सेलिंग आएगा, क्योंकि एक्सटेंडेड सेलिंग है ना, तो एक बार के लिए पॉज ले सकता है। सिक्सटीन फोर्टी टूटेगा तो फ्रेश राउंड ऑफ सेलिंग आ सकती है, तो उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहिएगा। अपसाइड का लेवल सिक्सटी एटी फाइव के ऊपर ही सोचेंगे, उसके बारे में नहीं सोचेंगे। एक्सिस बैंक, मेरा मानना यह है कि ट्वेल्व सेवेंटी का लेवल मार्क करके रखिएगा, इसके नीचे आएगा तो ही वीकनेस है। ट्वेल्व एट्टी सेवन पे है, बीस रुपये नीचे बता रहा हूँ, तो अभी इसमें नीचे का कोई गुंजाइश नहीं दिखता है। आईसीआईसीआई बैंक कंपेरेटिवली थोड़ा ठीक चल रहा है, कंपेरेटिवली बेटर भी है थोड़ा सा, टुवर्ड्स एंड इसमें पुल बैक भी आया। ट्वेल्व थर्टी का लेवल मार्क करके रखिएगा, ट्वेल्व थर्टी के नीचे इसमें वीकनेस आ सकता है। कोटक।
एटीन फोर्टी मार्क करके रखिएगा, एटीन फोर्टी के नीचे ही वीकनेस आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। एसबीआई भगाने में इसका भी सबसे बड़ा रोल था, एट फिफ्टी फाइव मार्क करके रखिएगा, इसके नीचे आएगा तो वीकनेस आ सकता है। इन्फी सिक्सटीन फोर्टी के नीचे अगर रहता है तो वीकनेस कंटिन्यू रहेगा, टुवर्ड्स द एंड उसके ऊपर बहुत प्रेशर था। रिलायंस तो पागल हो गया था टुवर्ड्स द एंड, थर्टी वन सेवेंटी मार्क करके रखिएगा, इसके नीचे आएगा तो ही कोई सेलिंग प्रेशर आएगा। पहले आईपीओ का क्लैरिटी तो आने दीजिए, किस फॉर्म में आएगा, कैसे आएगा, लोग समझते नहीं है। ट्वेंटी फाइव फोर्टी इसमें मार्क करके रखिएगा आप एच में, उसके नीचे आएगा तो देखते हैं। क्रूड एग्जैक्टली सेवन थाउजेंड पे चल रहा है, सेवन थाउजेंड थर्टी मार्क कर लीजिएगा, इसके ऊपर निकलेगा तो बुलिश व्यू हो सकता है इसमें। सिल्वर फिर से अपसाइड मोमेंटम में चल रहा है, नाइन्टी टू फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड चल रहा है ये। जब तक नाइन्टी टू टू हंड्रेड के नीचे नहीं आता है शॉर्ट साइड कुछ नहीं बनेगा, कोई बुलिश है तो कंटिन्यू करें अपना। सेवेंटी टू फोर फिफ्टी के ऊपर जब तक गोल्ड है स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहिए। नेचुरल गैस one ninety eight, one ninety eight के ऊपर निकलेगा तो और बुलिश हो सकता है मार्केट। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।